हेलो प्रेंट्स, आप सभी को मेरा शत्षत प्रणाम, आपका स्वागत है मेरे इस चैनल पर जिसका नाम है कथा सागर, आज हम जानेंगे तुलसी विवाह की कथा के बारे में, तो मेरे साथ इसी थरा मेरे चैनल पर बने रहिए और तुलसी विवाह की कथा का आनन एक बार शेव ने अपने टेज को समंदर में फेट दिया था उससे एक महा तेज़स्वी बालक ने जन्म लिया यह बालक आगे चलकर जालंधर के नाम से पराक्रमी दैट्यराजा बना इसकी राजधानी का नाम जालंधर नगरी था देख्यराज कालनेमी की कन्या व्रिंदा का विवाह जालंदर से हुआ जालंदर महाराक्षस था अपनी सत्ता के मद में चूर उसने माता लक्ष्मी को पाने की कामना से युद्ध किया परन्तु समंदर से ही उत्पन्न होने के कारण माता लक्ष्मी ने उसे अपने भाई के रूप में स्विकार किया वहां से पराजित होकर वह देवी पार्वती को पाने की लाल्चा से कैलाश परवत पर गया भगवान देवादी देव शिव का ही रूप धर कर माता पार्वती के सम्मिब गया परन्तु मा ने अपने योग बल से उसे तुरंत भचान लिया तथा वहां से अंतरध्यान हो गई देवी पार्वती ने कृद्ध होकर सारा व्रतांत भगवान विश्नु को सुनाया जालंदर की पत्नी व्रिंदा अत्यंत पतीवरता स्त्री थी उसी के पतीवरत धर्म की शक्ती से जालंदर न तो मारा जाता था और न ही पराजित होता था इसी लिए जालंदर का नाश करने के लिए व्रिंदा के पतीवरत धर्म को भंग करना बहुत आवश्यक था इसी कारण भगवान विश्नु रिशी का वेश धारण कर वन में जा पहुचे जहां व्रिंदा अकेली भ्रमन कर रही थी भगवान के साथ दो मायावी राक्षस भी थे जिन्हें देखकर व्रिंदा भैभीत हो गई रिशी ने व्रिंदा के सामने पल में दोनों को भस्म कर दिया उनकी शक्ति देखकर व्रिंदा ने कैलाश परवत पर महादेव के साथ युद्य कर रहे अपने पती जालंदर के बारे में पूछा रिशी ने अपने माया जाल से दो वानर प्रकट किये एकवानर के हाथ में जालंदर का सिर था तथा दुसरे के हाथ में धड़ अपने पती की यह दशा देखकर व्रिंदा मुर्चित होकर गिर पड़ी होश में आने पर उन्होंने रिशी रूपी भगवान से विंती की की वहाँ उसके पती को जीवित करे भगवान ने अपनी माया से पुनह जालंदर का सिर धर से जोड़ दिया परन्तु स्वयम भी वह उसी शरीर में प्रवेश कर गए व्रिंदा को इस छल का तनक भी आभास न हुआ जालंदर बने भगवान के साथ व्रिंदा पती वृता का वैवहार करने लगी जिससे उसका सतित्व भंग हो गया ऐसा होते ही व्रिंदा का पती जालंदर युद्ध में हार गया इस सारी लीला का जब व्रिंदा को पता चला तो उसने कृद्ध होकर भगवान विष्णु को रिदय हीन शीला होने का श्राप दे दिया अपने भग्त के श्राप को भगवान विष्णु ने स्विकार किया और शाली ग्राम पत्थर बन गए स्रिष्टी के पालन करता के पत्थर बन जाने से ब्रह्मांड में असंतुलन की स्थिती हो गई यह देखकर सभी देवी देवताओं ने व्रिंदा से प्रात्ना की वह भगवान विष्णु को श्राप मुक्त कर दे व्रिंदा ने भगवान विष्णु को श्राप मुक्त कर स्वय आत्म दाह कर लिया जहां व्रिंदा भस्म हुई वहां तुलसी का पौधा उगा भगवान विश्णु ने व्रिंदा से कहा हे व्रिंदा तुम अपने सतित्व के कारण मुझे लच्मी से भी अधिक प्रिय हो गई हो अब तुम तुलसी के रूप में सदा मेरे साथ रहोगी तब से हर साल कार्थिक महिने के देव उठवनी एकादशी के दिन तुलसी विवाह के रूप में मनाया जाता है जो मनुष्य भी मेरे शाली ग्राम रूप के साथ तुलसी का विवाह करेगा उसे इस लोक और पर लोक में विपुल यश्ट प्राप्त होगा उसी देट जालंदर की यह भूमी जालंदर नाम से विख्यात है सती विंदा का मंदिर मोहला कोट किशनचन में इस्थी थे कहते हैं कि इस इस्थान पर एक प्राचीन गुपा भी थी जो सीधी हरीद्वार तक जाती थी सच्चे मन से 40 दिन तक सती विंदा देवी के मंदिर में पूजा करने से सभी मनुरत पुर्ण होते हैं तो इस तरह दोस्तों आज की यह तुलसी विवाह की कथा यही पर संपुर्ण होती है ऐसे ही मेरे साथ बने रहिए और भी रोचक कथाय जानने के लिए आप सभी का धन्यवाद